देखिए एक महिला ऐसी भी शादी के बाद से हर साल Pregnant हुई है ये महिला। अब तक दे चुकी है कितने बच्चों को जन्म, आइए हम आपको बताते हैं। अमेरिका में रहने वाली एक महिला शादी के बाद से लगभग हर साल Pregnant हुई है। जल्द ही अपने बारहवें बच्चे को जन्म देने वाली है। हालांकि महिला को इसके लिए काफ़ी आलोचना का सामना करना पड़ा है। उसे सोशल मीडिया पर ट्रोल भी किया गया है, लेकिन उसे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कॉटनी रोजर्स नाम की इस महिला ने शादी के बाद से अब तक कभी भी गर्भ निरोधक का इस्तेमाल नहीं किया। रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका ने न्यू मैक्सिको इलाके में रहने वाली कॉटनी रोजर्स के इंस्टाग्राम पर उनतीस हज़ार फॉलोअर्स हैं। इतने सारे बच्चों को जन्म देने की वजह से उन्हें लगातार आलोचनाओं का सामना करना पड़ता है। सैंतीस वर्षीय कॉटनी ने पादरी क्रिस से शादी की थी और उसके बाद से अब तक वो हर साल गर्भवती हुई है। कॉटनी बारहवीं बार मां बनने वाली है और मार्च में उनकी डिलीवरी डेट है। यह कपल अब तक 11 बच्चों को जन्म दे चुका है, जिनके नाम Clint, Clay, Cade, Callie, Cash, Clout, Kesh, Kalina, Coralie और कैरिश है। इनमें से सबसे बड़े बच्चे की उम्र 11 साल तो सबसे छोटे की उम्र लगभग एक साल है। रॉजर्स ने बताया है कि वह खुद अपने सारे बच्चों की देखभाल करती है। वह डायपर्स की बजाय लंगोट का इस्तेमाल करके पैसे बचाती है और खुद के फॉर्म में उगाए फल बच्चों को खिलाती है। रॉजर्स के पति घर के खर्च के लिए एक चर्च में काम करने के साथ-साथ कई दूसरे जगह काम भी करते हैं। उन्होंने कहा है कि वे हमेशा से मां बनना चाहती थी और उनके पति ने उन्हें कम से कम 10 बच्चों को जन्म देने का सुझाव दिया, ठीक वैसे ही जैसे ही उनकी मां रॉजर्स की सास के थे। हालांकि अब ये संख्या 10 से ज़्यादा हो चुकी है। रॉजर्स ने कहा कि दसवें बच्चों को जन्म देने के बाद भी मैं पहले जितनी ही युवा दिखती थी, इसीलिए मैंने 10 के बजाय एक दर्जन बच्चों की मां कहलाने का फैसला लिया। जी हाँ, ये महिला एक दर्जन बच्चों की मां है। तो आपने देखा कि ये चीज़ सुन के आपको कितना अटपटा लग रहा होगा कि कोई औरत एक साथ एक दर्जन बच्चे की माँ कैसे बन सकती है, लेकिन ये यूएस की वुमेन है ऐसी जो एक साथ एक दर्जन बच्चों की माँ है। जी हाँ, शादी के बाद से हर साल Pregnant हुई थी महिला, अब तक दे चुकी है 11 बच्चों को जन्म, जिससे बारहवां बच्चा अब इनका आने वाला है।